Good morning students. I am Dr. Pooja Saxena, Geography Department, Government College, Bundi. हमारे पेपर Geography of India Bharat के भूगोल के अंतर्गत आज हम अपना next chapter climate of India Bharat की जलवायु का अध्ययन करेंगे। जलवायु, जैसा कि आप जानते हैं कि किसी भी स्थान के मौसम के दीर्घकालिक औसत को जलवायु कहते हैं। जलवायु एक महत्वपूर्ण प्राकृतिक तत्व है जो जिसका प्रभाव प्राकृतिक पर्यावरण पर पड़ता है, जो किसी भी क्षेत्र विशेष की प्राकृतिक वनस्पति और मृदा को प्रभावित करता है। साथ ही साथ वहाँ की आर्थिक क्रियाओं, मानव बसाव और विकास का भी नियंत्रक कारक होता है। जब हम भारत की जलवायु की बात करते हैं तो भारत की जलवायु के संबंध में ब्लैनफोर्ड का एक कथन बहुत उल्लेखनीय है। वो कहते हैं कि we may speak of the climates but not the climate of India, for the world itself affords no greater contrast than is to be not with at one and the same time within limits. यानी जब हम भारत की जलवायु की बात करते हैं तो हम वास्तव में भारत की जलवायुओं के विषय में बात करते हैं, क्योंकि विश्व में भारत से अधिक जलवायुीय विषमताएँ नहीं पाई जाती। जैसे हम आकलन करें, भारत का दक्षिणवर्ती हिस्सा ट्रॉपिकल क्लाइमेट उष्णकटिबंधीय जलवायु के अंतर्गत है, तो उत्तरी हिस्सा टेम्परेट क्लाइमेट यानी शीतोष्ण कटिबंधीय जलवायु के अंतर्गत है, जहाँ थार डेजर्ट शुष्क मरुस्थलीय जलवायु के अंतर्गत आता है तो हिमालयाज एल्पाइन क्लाइमेट के अंतर्गत आते हैं। लेकिन इन समस्त विभिन्नताओं, इन समस्त डाइवर्सिटीज़ के बावजूद भारत को एक ट्रॉपिकल कंट्री, उष्णकटिबंधीय जलवायु कहा जाता है। एज पर एक्सीलेंस इसे ए ट्रॉपिकल मानसून कंट्री कहा जाता है, उष्णकटिबंधीय मानसून देश कहा जाता है। तो जब हम मानसून की बात करते हैं, भारत की जलवायु मानसूनी, उष्ण मानसूनी प्रकार की है। मानसून इस जलवायु का कमांडिंग फोर्स है। एक दूसरी तरफ भारत के संदर्भ में इसे एक यूनिफाइंग फैक्टर के रूप में भी देखा जाता है। तो भारत की जलवायु का की डाइवर्सिटीज़ देखने से पूर्व हमें भारत के मानसून के मैकेनिज्म को समझना होगा कि भारतीय मानसून की क्रियाविधि किस प्रकार की है। देखिए, हालांकि इस मीडिया से समझना और समझाना थोड़ा मुश्किल होगा, फिर भी हम प्रयास करते हैं। भारतीय मानसून के मैकेनिज्म को हम दो थियरीज से समझ सकते हैं। दो सॉरी दो प्रकार की थियरीज उसके लिए जानी जाती हैं। एक तो क्लासिकल थियरी यानी चिरसम्मत सिद्धांत, और दूसरा मॉडर्न थियरी, रिसेंट व्यूज़, जो अभिनव मत हैं वो।
क्लासिकल थ्योरी जो है वो तापीय संकल्पना थर्मल कॉन्सेप्ट पर आधारित है और जो अभिनव मत हैं उसके अंतर्गत दो प्रकार की विचारधाराओं को सम्मिलित किया जाता है। एक तो इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस हाइपोथेसिस आईटीसीजेड और दूसरी जेट स्ट्रीम हाइपोथेसिस। इसमें हम सबसे पहले क्लासिकल थियरी थर्मल कॉन्सेप्ट पे विचार करते हैं। थर्मल कॉन्सेप्ट तापीय संकल्पना एक हम ये कह दें कि अति साधारणीकरण होगा मानसून को समझने का, लेकिन तापीय संकल्पना के अंतर्गत जैसा कि हम जानते हैं कि मानसून की उत्पत्ति स्थल और जल के विन्यास के कारण होती है। पृथ्वी समांग नहीं है, यहाँ स्थल भी हैं, जल भी हैं। तो इस दृष्टि से गर्मियों में जब सौर ताप की अधिकता होती है तो स्थलीय भाग सागर की अपेक्षा ज़्यादा गर्म हो जाते हैं और इस स्थिति में अधिक अधिक तापमान की वजह से न्यून वायुदाब केंद्र डेवलप होता है और सागरीय भागों से स्थल की ओर हवाएं चलने लगती हैं। देखिए, भारत में इक्कीस मार्च के बाद जब सूर्य उत्तरायण होने लगता है तो उत्तरी गोलार्ध में सूर्य सीधा चमकने लगता है। 21 जून को सूर्य कर्क रेखा पर सीधा होता है। अब अत्याधिक तापमान के कारण एशिया में न्यून वायुदाब विकसित हो जाता है। तो हिमालय के कारण दो स्थानों पर लो प्रेशर डेवलप होता है, एक तो बैकाल झील के पास और मुल्तान के पास। इसके विपरीत जो दक्षिण गोलार्ध है उसमें शीत ऋतु होती है। दक्षिणी हिंद महासागर और दक्षिण पश्चिम ऑस्ट्रेलिया के पास हाई प्रेशर डेवलप होता है, उच्च दाब विकसित होता है। तो इस तरह जापान के दक्षिण में प्रशांत महासागर में उच्च दाब बन, बन जाता है। परिणाम स्वरूप उच्च वायु दाब वाले क्षेत्रों से, महासागरीय भागों से निम्न वायु दाब वाले स्थलीय भागों की ओर हवाएं चलने लगती हैं और यही जो है वो दक्षिण पश्चिम मानसून है। दक्षिण पश्चिम मानसून की एशिया में दो शाखाएं हो जाती हैं, एक तो चीन और जापान का मानसून और दूसरा साउथ एशिया, दक्षिण एशिया का मानसून। और इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पुनः दक्षिण पश्चिम मानसून की दो शाखाएं हो जाती हैं, एक तो बंगाल की खाड़ी की शाखा जो कि देश के पूर्वी और मध्य उत्तरी भाग की ओर प्रवाहित होती है और दूसरी अरब सागर की शाखा जो कि देश के दक्षिणी, पश्चिमी, उत्तर पश्चिमी और मध्यवर्ती भाग को प्रभावित करती है। ठीक है, तो मोटा मोटा आकलन ये है कि आप जानते हैं कि ताप और वायुदाब का व्युत्क्रम संबंध है। तापमान की अधिकता से निम्न वायुदाब विकसित होते हैं और तापमान की कमी से उच्च वायुदाब विकसित होते हैं। तो ग्रीष्म ऋतु में जबकि भारतीय उपमहाद्वीप का स्थलीय भाग अत्यंत तप्त हो जाता है तो वहाँ पर लो प्रेशर डेवलप होता है और सागरीय भागों में हाई प्रेशर डेवलप होता है। हवाएँ हाई प्रेशर से लो प्रेशर की ओर चलती हैं तो सागरीय हवाएँ सागर से स्थल की ओर प्रवाहित होने लगती हैं। यही दक्षिण पश्चिम मानसून है। इसके बाद हम बात करते हैं शीतकालीन मानसून की। शीतकाल में 22 दिसंबर को जब सूर्य मकर रेखा पर लंबवत चमकता है तो उस समय सूर्य दक्षिणायन हो जाते हैं। परिणाम स्वरूप उत्तरी गोलार्ध में शीत ऋतु और दक्षिणी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु होती है। इस स्थिति में एशिया महाद्वीप पर बैकाल झील और पेशावर के पास उच्च वायु दाब विकसित हो जाता है, जबकि जो दक्षिण गोलार्ध है उसमें ऑस्ट्रेलिया यानी भूमध्य रेखा के दक्षिण निम्न दाब बनता है, जिस कारण स्थलीय भागों से सागर की ओर हवाएँ चलने लगती हैं, जिन्हें उत्तर पूर्वी मानसून कहते हैं। और क्योंकि ये हवाएँ स्थल की ओर से आती हैं तो शुष्क होती हैं, ये वर्षा प्रदान करने में असमर्थ होती हैं, थोड़ा बहुत तमिलनाडु कोस्ट पर इससे वर्षा हो जाती है और इसे हम उत्तर पूर्व मानसून कहते हैं। तो थर्मल कॉन्सेप्ट जो है वो स्थल और जल के तापमान की विविधता, दाब की विविधता के आधार पर भारतीय मानसून की उत्पत्ति को व्यक्त करता है। लेकिन भारतीय मानसून के मैकेनिज्म को इतने साधारण स्वरूप में समझना अपने आप में सही नहीं है। देखिए, उच्च तापक्रम ग्रीष्मकाल में जैसे महाद्वीपों पर विकसित होता है तो उसे स्थायी रहना चाहिए, लेकिन अगर हम दैनिक ऋतु मानचित्र उठाकर देखें तो स्थितियाँ कभी भी स्थायी नहीं होती, उनमें अचानक और व्यापक स्थानांतरण होते रहते हैं। इससे स्पष्ट है, इससे ये स्पष्ट है कि निम्न दाबों का संबंध उच्च तापक्रम से ना होकर दक्षिण पश्चिम मानसून के साथ आने वाले जो साइक्लोन्स हैं उनकी वजह से होता है। तो ये जो ग्रीष्मकालीन लोज हैं वो हीट लोज नहीं हैं, बल्कि साइक्लोनिक लोज होते हैं। दूसरी तरफ मानसून हवाओं की जो वर्षा प्रदान करने की सामर्थ्य है उसे भी संदेहजनक बताया जाता है, क्योंकि हिंद और प्रशांत महासागर से के ऊपर से आने के कारण ये हवाएँ आर्द्रता से पूर्ण होती हैं, लेकिन वर्षा वर्षा का जो कारक होता है वो होते हैं वायुमंडलीय तूफान, चक्रवात, संवहनिक धाराओं का क्रम, तो उस दृष्टि से भी इसको इतना इफेक्टिव नहीं माना जाता। इसी तरह मानसून हवाएँ यदि तापजन्य होती हैं, यदि उनका थर्मल ओरिजिन होता तो वायुमंडल के ऊपरी भाग पर उनके विपरीत हवाओं का क्रम होना चाहिए, जैसे कि व्यापारिक हवाओं वाले भाग में एंटी ट्रेड हवाएँ होती हैं, तो उस उस स्थिति से भी थर्मल कॉन्सेप्ट को नहीं समझा जा सकता। तो थर्मल कॉन्सेप्ट जो है वो बहुत ही बेसिक चीज़ है इंडियन मानसून को मोटा मोटा समझने की दृष्टि से। तो इसके बाद हम आधुनिक मतों की ओर आते हैं। आधुनिक मतों में गतिक उत्पत्ति सिद्धांत, डायनेमिक ओरिजिन थियरी, फ्लॉन के द्वारा प्रस्तुत की गई। देखिए, ये जो थियरी है इसको समझने से पूर्व मैं आपको रिमाइंड करवाना चाहूँगी हमारे प्लानिटरी विंड्स और एयर प्रेशर बेल्ट्स के बारे में। थोड़ा बहुत जानकारी। देखिए, आप जानते हैं कि पूरे ग्लोब को निम्न वायुदाब पेटियों में विभक्त किया गया है, जैसे ज़ीरो से फाइव डिग्री उत्तर और फाइव डिग्री दक्षिण के बीच विषुवत रेखीय निम्न वायुदाब पेटी, फिर तीस डिग्री से पैंतीस डिग्री उत्तरी अक्षांश और दक्षिणी अक्षांशों के मध्य मध्य अक्षांशीय उच्च वायुदाब पेटी, उसके बाद साठ डिग्री से पैंसठ डिग्री अक्षांशों के मध्य उपध्रुवीय न्यून वायुदाब पेटी और उसके बाद ध्रुवीय पेटी। इसी प्रकार हवाओं का क्रम भी देखिए। हवाएँ जो हैं इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट में जो है ईस्टर्लीज चलती हैं, जो कि mid latitudinal high pressure belt से इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट की ओर चलती हैं। उसी तरह से इन्हें कहते हैं व्यापारिक हवाएँ, ट्रेड विंड्स। इसी तरह जो वेस्टर्लीज हैं, पछुआ हवाएँ हैं, वो मध्य अक्षांशीय उच्च वायुदाब क्षेत्र से उपध्रुवीय निम्न वायुदाब क्षेत्र की ओर चलती हैं, जिन्हें वेस्टर्लीज या पछुआ हवाएँ कहते हैं। ठीक है, इसी प्रकार से जो ध्रुवीय क्षेत्र हैं उनसे सब पोलर लो प्रेशर बेल्ट की ओर ध्रुवीय हवाएँ पोलर विंड्स चलती हैं। तो जब हम संदर्भ लेंगे तो आप इसको इस संदर्भ में देखिएगा और इस दिशा का ध्यान रखिएगा। जो व्यापारिक हवाएँ हैं देखिए, वो दक्षिण पूर्व से उत्तर पश्चिम की ओर विस्तारित होती हैं दक्षिण गोलार्ध में, और उत्तरी गोलार्ध में जो उनका प्रवाह होता है वो होता है उत्तर पूर्व से दक्षिण पश्चिम की ओर। ठीक है, इसी तरह ये ईस्टर्लीज का प्रवाह था। इसी तरह जो वेस्टर्लीज का प्रवाह है वो उत्तरी गोलार्ध में दक्षिण पश्चिम से उत्तर पूर्व की ओर है, तो दक्षिणी गोलार्ध में जो उसका प्रवाह है वो उत्तर पश्चिम से दक्षिण पूर्व की ओर है। तो अब हम बात करते हैं हमारे गतिक उत्पत्ति सिद्धांत डायनामिक थियरी की। देखिए, डायनामिक थियरी ये मानती है कि भूमध्य रेखा इक्वेटर के पास ट्रेड विंड्स, देखिए ये इक्वेटर, इक्वेटर के पास दोनों ओर से ट्रेड विंड्स आ रही हैं, व्यापारिक हवाएँ आ रही हैं। इन व्यापारिक हवाओं, हवाओं के कन्वर्जेंस से, इनके मिलने से, इनके अभिसरण से इंटरट्रॉपिकल कन्वर्जेंस जोन डेवलप होता है, I T C Z develop होता है इन दोनों हवाओं के मिलने से। इसे, इसका जो उत्तरी सिरा है उसे हम कहते हैं एन I T C और इसका जो दक्षिणी सिरा है उसे हम कहते हैं एस I T C. तो इस I T C के बीच डोल्ड्रम की बेल्ट है, डोल्ड्रम यानी इक्वेटोरियल लो प्रेशर बेल्ट है। अब जब सूर्य की उत्तरायण स्थिति होती है, जब सूर्य उत्तरायण होते हैं, तो उस स्थिति में जो एन I T C है वो खिसकती है और खिसक कर वो 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक विस्तृत हो जाती है। ठीक है, उत्तरायण की स्थिति आप समझते हैं, जब उत्तरी गोलार्ध में ग्रीष्म ऋतु और दक्षिणी गोलार्ध में शीत ऋतु होती है, जिस वजह से आईटीसी का जो नॉर्दर्न सिरा है वो ऊपर खिसकता है, 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक विस्तृत हो जाता है, तो जिसके अंतर्गत आ जाता है दक्षिण पूर्वी एशिया। अब इसके खिसकने से डोल्ड्रम की जो हवाएँ होती हैं वो यहाँ पर स्थापित हो जाती हैं और यही बेसिकली गर्मी की दक्षिण पश्चिम मानसून हवाएँ होती हैं। तो एनआईटीसी के साथ अनेक वायुमंडलीय तूफान और चक्रवातों की उत्पत्ति होती है, जो यानी आप ये कहें कि मानसून बर्स्ट होता है, तो इस वजह से होता है आईटीसीजेड के शिफ्टिंग की वजह से जो दक्षिण पश्चिम मानसून हवाएँ हैं वो और नॉर्थ की तरफ खिसक जाती हैं। दूसरी तरफ जाड़े में क्या होता है कि दक्षिणी गोलार्ध में स्थित जो जाड़े का जो मानसून है वो दक्षिण गोलार्ध में स्थित निम्न दाब के कारण उत्पन्न नहीं होता है। लेकिन जब वायु मेखलाएँ दक्षिण की ओर खिसकती हैं तो सूर्य जब दक्षिणायन होते हैं तो दक्षिण पूर्व एशिया से एनआईटीसी हट जाती है और उसकी जगह पर ऊपर से क्या उतरती हैं, उत्तर पूर्वी व्यापारिक हवाएँ उतरती हैं। देखिए इस केस में देखिए, जब सूर्य दक्षिणायन होते हैं तो आईटीसीजेड दक्षिण की ओर खिसकता है। जब वो दक्षिण की ओर खिसकता है तो उत्तर पूर्वी व्यापारिक हवाएँ स्वाभाविक हैं कि वो उस क्षेत्र में विस्तृत हो जाती हैं। यही जाड़े की मानसून हवाएँ होती हैं। तो जो फ्लोन का जो गतिक उत्पत्ति सिद्धांत है वो ये कहता है कि व्यापारिक हवाओं के सम्मिलन से आईटीसीजेड जोन डेवलप होता है, जो सूर्य के उत्तरायण होने की स्थिति में उत्तर की ओर खिसकता है, 30 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक विस्तृत हो जाता है। तो पूरे जो दक्षिण एशिया क्षेत्र है उसमें दक्षिण पश्चिम मानसून हवाएँ विस्तृत हो जाती हैं और वो उन हवाओं की वजह से वायुमंडलीय तूफान और चक्रवात डेवलप होते हैं और वो दक्षिण पश्चिम मानसून का आगाज़ होता है। इसी तरह जाड़े में क्या होता है कि जब आईटीसीजेड दक्षिण की ओर खिसकता है तो वहाँ से ये दक्षिणायन की स्थिति में दक्षिण पूर्वी एशिया से ये हवाएँ हट जाती हैं और उसके स्थान कौन लेती हैं, उत्तर पूर्वी व्यापारिक हवाएँ उनका स्थान ले लेती हैं। तो ये जाड़े की मानसून हवाएँ होती हैं। तो आज हम हमने थर्मल कॉन्सेप्ट और डायनामिक कॉन्सेप्ट इसका अध्ययन किया। कल नेक्स्ट क्लास में हम जेट स्ट्रीम कॉन्सेप्ट का डिटेल फॉर्म देखेंगे।